Exercise 6.1 Question 13। देखिए इसमें क्या दिया है, balloon which always remains spherical has a variable diameter three by two bracket में टू एक्स प्लस वन। तो यहाँ पे देखिए क्या है, एक बैलून है जो spherical शेप का हमेशा रहता है, उसका जो डायमीटर है वो वेरिएबल है और वो इस एक्सप्रेशन से दिया है, मतलब diameter of the balloon is three by two two x plus one, ये दिया हुआ है। अब हमें पता क्या करना है, find the rate of change of its volume with respect to x. ठीक है, मतलब इस बैलून का जो वॉल्यूम होगा उसका rate of change with respect to x यानी d v by d x हमें निकालना है इस क्वेश्चन में। ठीक है, तो आप कैसे निकालें, तो देखिए सबसे पहले यहाँ देखिए डायमीटर जो दिया है उसका हाफ होगा रेडियस, रेडियस होगा डी बाई टू। ठीक है, तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, इसमें आप टू से डिवाइड कर दो तो ये बन जाएगा थ्री बाई फोर और टू एक्स प्लस वन। तो ये हमें आर मिला। ठीक है, अब इसका यूज़ क्या है इस आर का, तो हम वॉल्यूम का फॉर्मूला लगाएंगे। वॉल्यूम किसका लगाएंगे, क्योंकि spherical शेप है बैलून का, तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर यानी four by three pi r cube, ये है फॉर्मूला। अब आर की वैल्यू आपको यहाँ ये सब्सटीट्यूट करनी है, तो ये क्या बन जाएगा, v is equal to four by three pi, r के जगह देखिए आपको क्या लिखना है, three by four two x plus one whole cube, ये आर की जगह हो जाएगा। ठीक है, अब इसी को हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं that v is equal to four by three pi, three by four को हम बाहर निकाल लें तो ये three by four into three by four into three by four, ये तीन बार होगा क्योंकि क्यूब है ये पूरा। उसके बाद two x plus one whole cube इस तरीके से लिख लो, तो एक फोर और एक थ्री तो कट गया, बाकी नहीं कटेगा, तो v is equal to nine, three into three nine हो गया, फोर इंटू फोर सिक्सटीन हो गया और पाई, और ये हो गया two x plus one whole cube. ठीक है, अब ये आने के बाद अब हम इस पूरे एक्सप्रेशन को x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे, तब हमें dv by D x मिल जाएगा। तो dv by d x is equal to, अब देखिए नाइन बाई सिक्सटीन पाई ये कांस्टेंट है तो इसका तो हम डिफरेंशिएशन नहीं करेंगे, इसका डिफरेंशिएशन होगा d by d x of two x plus one whole cube. ठीक है, अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो नाइन बाई सिक्सटीन पाई, ये एक्स क्यूब तो मल्टीप्लाई में आ जाएगा और into two x plus one whole square हो जाएगा। इसके बाद इसका डिफरेंशिएशन होगा, चेन रूल लगाएंगे, आई होप आपको आता होगा चेन रूल, डिफरेंशिएशन हम कर चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ये क्या हो जाएगा, नाइन थ्री जा twenty seven by sixteen पाई ब्रैकेट में टू एक्स प्लस वन का स्क्वायर। यहाँ पे इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन तो टू हो जाएगा और वन का डिफ्रेंशिएशन ज़ीरो, तो ये पूरे का हो गया टू, ठीक है। अब ये टू और सिक्सटीन कैंसिल हो जाएंगे तो क्या मिला twenty seven upon eight pi two x plus one का स्क्वायर। तो हमें ये मिला d v by d x का एक्सप्रेशन और यही हमें निकालना था।